जो कॉन्सेप्ट ये सारी चीज़ें हैं, फुटिंग हो गया हमारा, कॉलम हो गया, बीम हो गया, स्लैब हो गया, छज्जा, स्टेयर केस, इसका हर एक पार्ट पे बीबीएस निकालने का, प्रॉपरली कैलकुलेट करने का, एक्सेल वर्क करने का हम सारा प्रॉपरली डिटेल पे ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं आपको।
करना है खास तो चलो हमारे साथ, करना है खास तो चलो हमारे साथ, सिविल की बात गुरु जी के साथ।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है civil Guruji the civil engineer training institute में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छज्जे के reinforcement के बारे में। जैसे कि मैं आपके लिए बहुत सारे वीडियोस लाते रहता हूं, मैंने बहुत सारे इसके पहले साइट के वीडियोस लाए हैं, बीम के बारे में, कॉलम के बारे में, फुटिंग के बारे में, सिंगल मैश, डबल मैश दोनों, और इसी तरह के बहुत सारे साइट्स के वीडियोस हम लाते रहते हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियोस देखे नहीं है तो आप बिल्कुल डिस्क्रिप्शन में जाइए, उसका लिंक इवन आप वीडियोस देख सकते हैं। यहाँ आई बटन पे भी मैंने वीडियोस को डाल दिया, आप वहां से भी वीडियोस को सर्च आउट करके उन वीडियोस को देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब किए बिना जाइएगा नहीं, क्योंकि आगे आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं साइट से रिलेटेड, उसका फायदा आपको जरूर मिलेगा। बेल आइकॉन को जरूर दबाइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, पसंद आता है, तो हमारा उत्साह बढ़ाने के लिए वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो दोस्तों आज हम चालू करने वाले हैं और आज जानने वाले हैं हमारे छज्जे के reinforcement के बारे में। एक पर्टिकुलर पार्ट है, इसमें मैं थोड़ा सा आपको डिटेलिंग बताता हूं कि जब भी हमारा कंस्ट्रक्शन वर्क स्टार्ट होता है तो उसमें अगर छज्जा कहां पर आता है, हमारे विंडो के ऊपर आएगा, है ना। क्लियरली अगर हम प्रॉपरली बात करें कि अगर वहां पर हमारा लिंटल बीम अवेलेबल नहीं है, क्योंकि पॉसिबल नहीं होता हर जगह लिंटल बीम हम प्रोवाइड करें, या फिर हमारे घर के ऐसे बहुत सारे एक्सटेंशंस होते हैं जिस पर हमको थोड़ा सा एक एक्सटेंडेड पोर्शन यानी सनसेट जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं और हिंदी में हम छज्जा अगर हमें एक्सटेंडेड बनाना है तो उसके लिए किस तरह का reinforcement लगेगा, किस तरह का वहाँ पर सेटअप आना चाहिए, उसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिटेल पे बात करेंगे। तो मान लेते हैं सबसे पहले कि जब हमारा कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो रहा है, हमें छज्जा बनाना है लेकिन वहाँ पर लिंटल नहीं है, तो उस केस में किस तरह से हमको वहां पर छज्जे का reinforcement बनाना होता है, किस तरह से लगाना होता है, उसके बारे में आज मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दिखाऊंगा। सबसे पहले आप देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा, देखिए एक छज्जा का फ्रेम बन के रखाया हुआ है, क्लियर है। आप देख सकते हैं एक छज्जा का फ्रेम बन के रखाया हुआ है, इसे हम कहते हैं गन बार। ये आप गन बार देख रहे हैं, ये देखिए गन के जैसा निकला हुआ है बाहर, क्लियर, ये गन के जैसा बाहर निकला हुआ है, इसके इसे हम कहते हैं गन बार, क्लियर। आप ध्यान से देखिए, ये जो बीम जैसा आपको पोर्शन दिख रहा है, ये आपको दिख रहा होगा ये बीम जैसा पार्ट है, पूरा स्ट्रेट लॉन्ग गया है। ये जो बीम जैसा पोर्शन है ये रखाता है हमारे वॉल के ऊपर, क्लियर है। वॉल के ऊपर सपोर्ट पर ये हमारा पार्ट रखाता है, और क्योंकि अब यहाँ पर तो हमारा लिंटल है नहीं, तो उसके लिए हमको एक बीम जैसा फ्रेम तो चाहिए ही चाहिए। तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशंस बार हैं इस पर ये मेन बार जैसा एक्ट करने लगता है इसके लिए, क्योंकि ये जब वॉल पर रेस्ट करता है तो ये अपना पूरा का पूरा लोड डालता है वॉल्स पर, क्लियर इंजीनियर्स, वॉल्स पर ये अपना पूरा का पूरा लोड डालता है। अब इसके फ्रेम के रिस्पेक्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो बार कंटिन्यू लगा हुआ है, यहाँ से आप देखिए चलना चालू हुआ है इस तरह से, ये नीचे गया, फिर ये नीचे जाके यहाँ पर एंड हुआ, क्लियर है। इस तरह से इसे हम कहते हैं गन बार। इसे बहुत अलग अलग तरह से लगाया जाता है, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट तरीके।
इस गन बार को लगाने के, इस गन बार को प्लेस करने के बहुत अलग अलग डिफरेंट वेज में लगाया जाता है। बहुत अलग सारे तरीके हैं जो कि हम हमारे कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स पे कैलकुलेट करना भी सिखाते हैं। ये तो एकदम सिंपल सा पार्ट है कि छज्जा किस तरह से लगाना है। अगर आपने कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स लिया हुआ है, अगर नहीं लिया है तो आप ले सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन मैंने ऐप लिंक दिया हुआ है, आप ऐप पे जाकर हमारा कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स भी ले सकते हैं। वहां पर मैंने आपको डिटेल पे कटिंग लेंथ कैलकुलेट करना प्रॉपरली कैलकुलेशन के साथ, एज वेल एज वहां पर एक्सेल भी पूरा प्रॉपरली मेंशन है कि एक्सेल पे आप सिर्फ एक फॉर्मेट को बनाकर किस तरह से सारी चीज़ें बना सकते हैं। तो जो कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स में सिर्फ हम ये चीज़ बात नहीं करते कि बीबीएस क्या है, डिटेल पे estimation, quality survey, rate analysis, billing, ये सारी चीज़ों के बारे में हम डिटेल पे डिस्कस करते हैं आपके साथ। तो ये जो कॉन्सेप्ट, ये सारी चीज़ें हैं, फुटिंग हो गया हमारा, कॉलम हो गया, बीम हो गया, स्लैब हो गया, छज्जा, स्टेयर केस, इसका हर एक पार्ट पे बीबीएस निकालने का, प्रॉपरली कैलकुलेट करने का, एक्सेल वर्क करने का हम सारा प्रॉपरली डिटेल पे ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं आपको। अगर अभी तक आपने हमारा कोर्स परचेज नहीं किया है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक पे जा सकते हैं, देख सकते हैं, क्योंकि फ्रेशर्स वीक चल रहा है हमारा। फ्रेशर्स वीक में हमने आपके लिए एक बहुत ग्रैंड ऑफर रखा है जिसकी डेट सिर्फ 12 जुलाई तक ही है। 12 जुलाई को ये फ्रेशर्स वीक एंड हो जाएगा। कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स पे आपको डिटेल पे बताया गया है सारी एक एक इंडस्ट्री के practical knowledge को लेकर, जो कंपनी की रिक्वायरमेंट रहती है आपसे कि आप क्या सर्व करेंगे उस कंपनी को, जो उनकी रिक्वायरमेंट है उसका पूरा का पूरा सॉल्यूशन आपको मिलता है कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स में। क्योंकि अगर कंपनी की जो रिक्वायरमेंट है उसे आप फुलफिल करेंगे तभी तो आपको जॉब देगा। अगर आप विदाउट स्किल्स जाएंगे किसी के पास और कहेंगे सर मुझे जॉब चाहिए, लेकिन उसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपके पास नहीं है, आपके पास वो सॉल्यूशन होना चाहिए अगर आपको उसकी जॉब चाहिए तो। तो उस सॉल्यूशन के लिए आपको अपनी स्किल्स को ग्रो करना पड़ेगा। आप जाइए उस पर देखिए पहले, अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है, अगर आपकी क्वेरीज वहां से सॉल्व हो रही है, अगर आप चाहते हैं इस चीज को एक्सटेंड करना, अपनी स्किल्स को ग्रो करना, तो बिल्कुल कॉल करिए हमारे दिए गए नंबर पर nine triple one double zero one two three four. फिर से एक बार मैं आपके लिए नंबर रिपीट करता हूं, हमारे डिस्क्रिप्शन में भी नंबर दिया गया है nine triple one double zero one two three four. इस नंबर पर आप कॉल करिए, सारी डिटेल्स हमसे पूछिए, हमारे काउंसलर से बात करिए ताकि और इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। तो दोस्तों इस वीडियो में जो मैंने आपको एक पार्ट बताया कि जो हमारा छज्जा है वो किस वजह से लगता है कि जब हमारी लिंटल बीम नहीं है या कुछ ऐसा सपोर्ट नहीं है, हमें एक्स्ट्रा से लगाना है एक एक्सटेंडेड पोर्शन, तो उसे इस तरह से फ्रेम करके बनाया जाता है। इसका प्रॉपरली कटिंग लेंथ का पार्ट भी हमने उसमें रखा है डिटेल पे। अगर आप ये सारी चीज़ें देखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं तो बिल्कुल हमारे साथ बने रहिए। इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में इसी जोश और जुनून के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।